Hello students, welcome to Study Center with Devrishi Bhardwaj. Today's math question for you is, in which quadrant or on which axis do each of the points lie? Verify your answer by locating them on the Cartesian plane. देखो इस क्वेश्चन में क्या गिवन है और क्या हमसे पूछा गया है, इसके पहले डिस्कस कर लेते हैं। हमको क्या देखो कुछ पॉइंट्स गिवन है, जैसे minus two comma four, three comma minus one, minus one comma zero, one comma two and रखा है minus three comma minus five. और हमसे पूछा है कि ये जो Cartesian Plane होता है उसके किस quadrant में है या किस axis पर है, तो हम कैसे पता लगाएंगे। सबसे पहले हम मैं क्या करता हूँ, हम, हम एक काम करते हैं, Cartesian Plane होता क्या है ये जान लेते हैं। मैं आपको Cartesian Plane का एक थोड़ा सा एग्जांपल पहले दे देता हूँ। देखो ये मैंने एक इस टाइप से ये बना दिया, ये होता है Cartesian Plane. यहाँ पर दोनों लाइन कट हो रही हैं, वो ओरिजिन होता है, उसके axis जीरो जीरो होते हैं। मतलब ये जो पॉइंट है यहाँ पे, इसके जो ओरिजिन है, मतलब इसका जो पॉइंट कहेंगे वो जीरो जीरो कहेंगे। जीरो जीरो का मतलब है कि यहाँ पे एक्स भी जीरो है और वाई भी जीरो। जब मैं कह रहा हूँ जीरो जीरो, तो जो भी पहले नंबर बोला जाता है वो एक्स को रिप्रेजेंट करता है, जो बाद वाला नंबर होता है वो वाई को रिप्रेजेंट करता है। जैसे इसमें कहा है minus two comma four question में, तो जो माइनस टू है ये पहला है, मतलब ये एक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो फोर है ये वाई को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके अलावा ये जो होती है ये होती है एक्स axis, और ये जो होती है वर्टिकल लाइन ये होती है वाई axis, ठीक है। ये वाली लाइन वाई axis और ये वाली लाइन एक्स axis. अभी जो मैंने ओरिजिन बताया बीच में, इससे राइट में प्लस के होंगे इधर की तरफ, और इसके लेफ्ट में माइनस के होंगे। इसके ऊपर यानी वाई के वाई में जीरो, ओरिजिन जीरो जीरो से ऊपर प्लस के होंगे और इसके नीचे माइनस के होंगे। तो जैसे मैं कहूँ माइनस टू कॉमा फोर, तो माइनस टू किसको बता रहा है, एक्स को, ठीक है। तो मतलब एक्स हमारा नेगेटिव है, तो जीरो जीरो से लेफ्ट में यानी वन टू माइनस टू हमारा ये हो गया, ठीक है। और ये कह रहा है फोर, फोर मतलब पॉजिटिव नंबर है, ये वाई को रिप्रेजेंट करेगा, तो हम ऊपर की तरफ जाएंगे वन टू थ्री फोर, ठीक है ना, मतलब ये हमारा फोर हो गया यहाँ पे। तो माइनस टू कॉमा फोर, अब देखो माइनस टू ये है और फोर हमारा ये है, तो एक ऐसा पॉइंट बताओ, इसको हम एक रेक्टेंगल की तरह मिलाने की कोशिश करेंगे, मतलब इसको ऐसे डॉट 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 करेंगे, इधर से भी बढ़ाएंगे, तो ये करीब यहाँ पे आके मिलेगा। तो ये जो पॉइंट यहाँ पे आके मीट कर रहा है इसको हम बोलेंगे minus two comma four. Okay, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो ये जो थोड़ा मैं क्लियर कर देता हूँ, आपको क्लियरिटी समझ में आए। हाँ मैं फिर से बनाता हूँ, ये हो गया, ये हो गया। अब आपको एक्स axis पता है, वाई axis पता है, यही पता है कि एक्स प्लस में किधर होगा, माइनस में किधर होगा, वाई प्लस में किधर होगा, वाई माइनस में किधर होगा। अब हमसे पूछा है कि माइनस टू कॉमा फोर ये किस quadrant में होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये होता है फर्स्ट quadrant, ये सेकंड, ये होता है थर्ड और ये होता है फोर्थ।
अब आप खुद ही सोच के बताओ कि माइनस टू कॉमा फोर किसमें होगा। माइनस टू मतलब एक्स वाला पॉइंट नेगेटिव, ये इधर, और वाई का मतलब फोर है इस वाले क्वेश्चन के लिए, तो इसका मतलब है कि वाई का पॉइंट पॉजिटिव, मतलब ऊपर की तरफ, वाई हम ऊपर की तरफ पॉजिटिव होता है। तो ये और ये इधर की तरफ आया ना, कौन से quadrant है ये, सेकंड quadrant है, ठीक है ना। इन दोनों, ये दोनों जिस भी quadrant में एक साथ आएंगे, ठीक है, तो ये सेकंड quadrant इसका आंसर हो गया। तो मतलब माइनस अगर x है और y कैसा था हमारा, प्लस का था, माइनस प्लस इस टाइप से एक नंबर माइनस का फिर सेकंड वाला प्लस का है तो वो सेकंड में आएगा। ऐसे ही मैं कहूँ कि अगर दोनों नंबर पॉजिटिव हैं तो किस में आएंगे, फर्स्ट में आएंगे, क्योंकि x भी पॉजिटिव हो और y भी पॉजिटिव तो फर्स्ट में आएंगे। I hope clear हो गया होगा। तो आपको ये पत-, समझ में आ जाएगा देखते ही, प्लस प्लस इसमें होगा, माइनस माइनस प्लस सेकंड में हो गया। थर्ड में क्या होगा, देखो माइनस एक्स भी माइनस का होगा और नीचे की तरफ वाई भी माइनस का होगा, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस होगा। और फोर्थ कैसा होगा, एक्स कैसा होगा फोर्थ में, एक्स ये है, ये तो हमारा प्लस का होगा, और वाई कैसा होगा, माइनस का होगा। तो पहले एक्स का लिखेंगे प्लस, फिर लिखेंगे वाई माइनस, तो इस टाइप से। तो अगर दोनों पॉइंट्स हमारे पॉजिटिव हैं तो वो फर्स्ट quadrant, दोनों पॉइंट्स में से अगर दोनों ही नेगेटिव हैं तो कौन से में आएंगे, थर्ड में आ जाएंगे। देखो दोनों ही नेगेटिव आए हैं। अगर पहला नेगेटिव और सेकंड पॉजिटिव, तो पहला नेगेटिव यानी एक्स नेगेटिव। ये आप डायग्राम को देख के बता सकते हो, याद करना रटना ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। डायग्राम को देखोगे और बता दोगे। चलो अब हम इन क्वेश्चंस की बात करते हैं। ये जो क्वेश्चंस हैं इसमें तो ये पूछा है कि किस quadrant में है, तो डायग्राम बना के आप करो हमेशा, कोई याद करने की रटने की ऐसी कोई अभी नीड नहीं है, कोई आपको रटना नहीं है। आप डायग्राम बनाओगे सिंपल और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जैसे माइनस टू कॉमा फोर, अब देखो इस टाइप से डायग्राम बनेगा, माइनस टू कॉमा फोर, देखो एक्स पहले माइनस टू ये और वाई की जगह ये हो गया फोर, तो माइनस टू और फोर इस पॉइंट पे आके मिलेंगे। देखो ये यहाँ पे बना दिया है, तो ये कौन से quadrant में हो गया, इसका आंसर आप लिख दोगे सेकंड quadrant. सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या था, एक पॉइंट था हमारा थ्री कॉमा माइनस वन, तो थ्री यानी एक्स हमारा थ्री है, एक्स axis पे हमें थ्री जाना है, पहला प्लस हो गया, सेकंड हो गया minus, three comma minus one, ये हो गया हमारा यहाँ पे थ्री, और बाई देखो नेगेटिव माइनस वन है तो नेगेटिव में जाएंगे, ये देखो नीचे को एक पॉइंट ही गया है यहाँ पे, तो थ्री कॉमा माइनस वन कौन सा quadrant होगा, ये फोर्थ बताया था मैंने। वैसे मैंने बताया था कि प्लस और माइनस इस तरीके से आए तो फोर्थ में होगा। थर्ड हमारा क्वेश्चन क्या है, माइनस वन कॉमा जीरो, माइनस वन कॉमा जीरो, अब एक्स माइनस वन है, मतलब हमें एक्स पे कितना जाना है, यहाँ से इस जीरो से लेफ्ट में जाना है माइनस वन, और वाई पे कितना जाना है जीरो, मतलब वाई पे ऊपर नहीं जाना है, नीचे जाना है, कहीं भी नहीं जाना है, मतलब इसी पॉइंट पे आंसर है। तो ये हमारे किस quadrant में है, quadrant में तो नहीं कह सकते क्योंकि तो लाइन पर है, तो किस axis पर है ये, देखो एक्स axis पर है, इसका आंसर हो जाएगा एक्स axis, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वन कॉमा टू। अब वन कॉमा टू किसमें होगा, आप खुद सोचो और आंसर बताओ। मेरा आंसर बताने से पहले आप खुद आंसर बताओ। वन कॉमा टू, एक्स भी पॉजिटिव वन है और वाई भी पॉजिटिव टू है, तो कहाँ पर आएंगे, यहाँ पर फर्स्ट quadrant में। नेक्स्ट क्वेश्चन है minus three comma minus five, minus three comma minus five दोनों ही नेगेटिव हैं, एक्स नेगेटिव गया और फिर यहाँ से एक्स कितना गया माइनस थ्री, और इसी पॉइंट से आपको ये मान लो कि नीचे आना है वाई में, यहाँ से नीचे आ जाएंगे फाइव, तो माइनस फाइव हो जाएगा, तो यहाँ पर पॉइंट मिल जाएगा आपको। दोनों को इस quadrant में होगा, ये थर्ड quadrant में। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। आपको देखो ये डायग्राम बनाना था, ये प्लेन बनाना था, इसको प्लेन बोलते हैं। बीच वाले पॉइंट यहाँ पर ओ लिखा हुआ है बिल्कुल सेंटर में, इसको ओरिजिन बोलते हैं। इसका पॉइंट क्या होंगे आप खुद सोचो, एक्स भी बिल्कुल जीरो है, वाई भी जीरो, तो जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, plot the point x comma y given in the following table on the plane choosing suitable units of distance on the axis, ठीक है। आपको ये क्वेश्चन करना है, Cartesian Plane बनाना है, ठीक है। उसमें x की वैल्यू जैसे माइनस टू है तो वहाँ पर y की वैल्यू फोर एट है, तो माइनस टू कॉमा एट, इस तरीके से ये पॉइंट्स को आपको प्लॉट करना है, ठीक है। तो आप इस डायग्राम को देखो, इस क्वेश्चन को देखो और इस क्वेश्चन को सॉल्व करो और इस क्वेश्चन को प्लॉट करने की कोशिश करो, ठीक है। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो don't forget to like, share and subscribe, and thanks for watching.